अस्सलाम वालेकुम hello and welcome back to Saniya food junction. आज मैं आप लोग के लिए बहुत ही मज़ेदार dal tadka की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप रेगुलर डिश में या किसी मेहमानों के आने पे बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। आइए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो dal tadka के लिए मैंने दो तरह के दाल लिए हैं, मसूर की दाल और अरहर की दाल। दोनों दालों को हमने पाँच घंटे के लिए पानी में भिगो के छोड़ दिए थे। दालों को हम कुकर में गलाएँगे, जिसमें हमने कुकर में डाले चार ग्लास पानी। बेहतर हो कि आप दाल के हिसाब से ही पानी डालें, यानी कि एक कप दाल के लिए दो ग्लास पानी डालें। इसके साथ ही हम एक खाने के चम्मच नमक डालेंगे और एक खाने के चम्मच हल्दी पाउडर और कुकर में एक सीटी लगवाएँगे मीडियम फ्लेम पे। और अगर से आप कुकर में नहीं बना रहे हैं तो 25 से 30 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे मज़ीद कुक कीजिए। अब हम dal tadka के लिए मसाले तैयार करेंगे, जिसके लिए हमने कढ़ाई में डाला चार से पाँच खाने के चम्मच कुकिंग ऑयल, दो खाने के चम्मच बारीक कटा लहसुन, एक कप बारीक कटी हुई प्याज। दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से सौटे करेंगे। इसे हमें बिल्कुल भी ब्राउन नहीं करने हैं और साथ ही डालेंगे दो से तीन कटी हुई हरी मिर्चें, हाफ कप बारीक कटी हुई टमाटर। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। आधे चाय के चम्मच काली मिर्च की पाउडर, आधे चाय के चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चाय का चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चुटकी हींग, ये ऑप्शनल है। एक मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे अच्छे से भूनेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे। ढक्कन डाल के इसे एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे। और आइए अब हम दाल अपनी चेक कर लेते हैं। ये देखें, एक सीटी के बाद ये बिल्कुल ऐसे हो जाएँगे। आप चाहें तो जो मथनी होती है उसे थोड़ा सा दाल को मथ लें या फिर ऐसे ही चलाकर उसे गाढ़ा कर लें। यहाँ पे हमारे जो मसाले हैं वो भी अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम दाल को इसमें डालेंगे। दाल को बहुत ही एहतियात से डालें और इस तरह से चलाते हुए थोड़ा सा दाल को लेके चख लें, उसके बाद ही इसमें दोबारा से नमक डालें, क्योंकि दाल में हमने पहले भी नमक डाल चुके हैं। चखने के बाद इसमें हमने एक चौथाई चम्मच नमक डाले हैं। अब हम इन्हें ढक्कन डाल के लो फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए कुक करेंगे। पाँच मिनट के बाद इसमें डालेंगे हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
और आइए अब हम दाल के लिए तड़का बनाते हैं, जिसके लिए हमें तड़का पैन चाहिए। तीन खाने के चम्मच बटर डालेंगे या फिर घी डालें। दो खाने के चम्मच जीरा के दाने, एक खाने के चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। एक खाने के चम्मच धनिया की पत्तियाँ। अब तड़का को कढ़ाई में डालेंगे। आप चाहें तो जिस बर्तन में आप dal tadka सर्व करेंगे, उसी में डायरेक्ट तड़का को डालें। ये तैयार हो गई हमारी मज़ेदार सी dal tadka की रेसिपी। इसे सर्व करेंगे। ऊपर से थोड़ा सा तड़का डालेंगे, धनिया की पत्तियाँ और कटी हुई नींबू के साथ इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। अगर से आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।